नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्तो पूर्ण जानकारियों को ले करके आए आज हम सभी सहजन खाने के फायदे और इसके गुणों के बारे में जानते हैं भारत देश में एक से बढ़कर एक सिहत का खाजाना मौजूद है चाहें फलों के रूप में हो या वो सबजी के रूप में हो चाहें आयरवेदेक और शरधियों के रूप में आज हम ऐसे ही सबजी पेड़ के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके लाव अनगिनत हैं दोस्तों दुनिया का सबसे ताकतवर पोशन पुरक आहार है सहजन यानि कि मुनगा तीन सो से अधिक रोगों में बहुत फैदेमंद इसकी जड़ से लेकर फूल पत्ती फली तना गोंद हर चीज उपयोगी होती है आयरवेद में सहजन से तीन सो रोगों का उपचार संभव है ऐसा बताया गया है सहजन के पोश्टिक गुनों की तुलना इसमें विटामिन सी संतरे से साथ गुना ज्यादा होता है विटामिन ए गाजर से चार गुना ज्यादा होता है केल्शियम दूद से चार गुना ज्यादा होता है पोटेशियम केले से तीन गुना अच्छा होता है प्रोटीन दही की तुलना में तीन iron, magnesium, vitamin A, C और B complex प्रचूर मात्रा में पाई जाती है इनका सेवन करके कई बिमारियों को बढ़ने से रोका जा सकता है हिंदी में इसे सहजना, सूजना, सेंजन और मुंगा नाम से भी जाना जाता है जो लोग इसके बारे में जानते हैं वे इसका सेवन जरूर करते हैं सहजन में दूद की तुलना में चार गुना जादा केल्शियम और दूगना प्रोटीन पाया जाता है यह है सहजन के और शध्य गुन, सहजन का फूल पीट और कफ रोगों में इस्तेमाल की जाती है इसकी फली वात एवं उदर शुल में, पत्ती नेतर रोग में, मोच साई टीका में, गठिया इत्यादी में उप्योग होती है इसकी चाल का सेवन साई टीका गठिया लीवर में लाफकारी होता है सहजन के चाल में शहद मिलाकर पीने से वात और कफ रोग खत्म हो जाते हैं इसकी पत्ती का काढ़ा बनाकर पीने से गठिया, साइटी का, पक्षागात, वायू विकार में शिग्रलाब पहुंचाता है साइटीका के तिवरवेग में इसकी जड़ का काढ़ा तिवरगती से चमतकारी प्रभाव दिखाता है मूच इत्यादी आने पर सहजन की पत्ती की लुगदी बनाकर सरसूं के तेल ढालकर आँच पर पकाएं और मूच के अस्थान पर लगाने से जल्दी ही लाव मिलने लगता है सहजन के फली की सबजी खाने से पुरानी गठिया जोणों के दर्द वायू संचय वातरोगों में लाव होता है इसके ताजे पत्तों का रस कान में डालने से दर्द ठीक हो जाता है साथ ही इसकी सबजी खाने से गुर्दे और मुत्राशय की पत्री कट कर निकल जाती है इसकी जड़की छाल का काढ़ा सिंधा नमक और हिंग डाल कर पीने से पिताशय की पत्री में लाब होता है सहजन के पत्तों का रस बच्चों के पेट के किड़े निगालता है और उल्टी एवं दस्त भी रोकता है ब्लड प्रेशर और मोटापा कम करने में भी कारगर सहजन का रस सुबह शाम पीने से हाई ब्लड प्रेशर में लाब होता है इसकी पत्तों के रस के सेवन से मोटापा धीरे धीरे कम होने लगता है इसकी छाल के कारगर से कुला करने पर दातों के कीड़े नश्ट होते हैं और दर्द में आराम मिलता है इसके कुमल पत्तों का साग खाने से कबज दूर होती है इसके अलावा इसकी जड़ के कारगर को सिंधा नमक और हिंग के साथ पीने से मिरगी के दोरे में लाब होता है इसकी पत्तियों को पीश कर लगाने से घाव और सूजन ठीक हो जाती है पानी के शुद्धी करण के रूप में कर सकते हैं आप इसका इस्तेमाल सहजन के बीज से पानी को काफी हद तक शुद्ध करके पीजल के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है इसके बीज को चून के रूप में पीस कर पानी में मिलाया जाता है पानी में घुल कर यह एक प्रभावी नेचुरल क्लेरिफेकेशन एजेंट बन जाता है यह न सिर्फ पानी को बैक्टिरिया रहित बनाता है बलकि यह पानी की सांदरता को भी बढ़ाता है कारहा पीने से आये जानते हैं हम कि क्या क्या फायदा होता है कैंसर और पेट के रोगों इत्यादी के दोरान शरीर के बनी गांट फोड़ा इत्यादी में सहजन की जड़का अजवाईन हिंग और सूट के साथ कारहा बना कर पीने का प्रचलन है यह भी पाया जाता है कि यह कारहा साइटी का यानिक पेरों में दर्द, जोडों में दर्द, लकवा, दमा, सूजन, पत्थरी इत्यादी रोगों में लाफकारी है सहजन के गूंद को, जोडों के दर्द और शहद को दमा इत्यादी रोगों में लाफदायक माना जाता है आज भी ग्रामिडों की ऐसी मान्यता है कि सहजन के प्रयोग से वाइरस से होने वाले रोग जैसे चेचक के होने का खतरा टल जाता है शरीर के प्रतिरोधक शमता बढ़ती है सहजन में हाई मातरा में फॉलिक एसीड होता है जो की एक प्रकार का मूनो सेचुरेटेड फैट है और यह शरीर के लिए अति आवश्चक है सहजन में विटामिन सी की मातरा बहुत होती है यह शरीर के कई रोगों से लड़ता है सर्दी जुकाम में यदि सर्दी की वज़ा से नाक कान बंद हो चुके हैं तो आप सहजन को पानी में उबाल कर उसके पानी का भाप लें इससे जक्रन कम होगी सहजन में कैल्शियम के मातरा अत्यठिक होती है जिससे हड्डिया मजबूत बनती है इसके अलावा इसमें आईरन और मैगनीशियम और सिलियम भी होता है इसका जूस गरवती को देने की सलाह दी जाती है इससे डिलिवरी में होने वाली समस्या से रहत मिलती है और डिलिवरी के बाद भी मा को तकलिफ कम होती है गरवती महिला को इसकी पत्यों का रस देने से डिलिवरी में आसानी होती है सहजन में विटामिन A होता है जो की पुराने समय से ही सौंधर्य के लिए प्रयोग किया जाता रहा है इसकी सबजी को अक्सर खाने से बुढ़ापा दूर रहता है इससे आँखों के रोशनी भी अच्छी होती है यदि आप चाहें तो सहजन को सूप के रूप में भी पी सकते हैं इससे शरीर में खून जो होता है बलड जो होता है वो साफ होता है तो दोस्तों देखा आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए लेकर के आये थे सहजन से जुड़ी होई कुछ एक महत्तो पूर्ण जानकारियों को जो के आपके लिए बेहदलाफ कारी सावीत होती है तो अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महत्व पूर्ण जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों